स्री शिवाय नमस्तुब्याम हर हर महादिव कैसे हैं आप सब देखिए हम सबी जानते हैं कि अभी सावन मास का पवित्र में ना चल रहा है और सावन मास के मंगलवार के दिन आपको बहुती आसान से उपाय करना है देखिए सावन का जो मंगलवार है वेसे तो मंगला गोरी वरत उस दिन रखते हैं लेकिन अगर किसी कारण वर्ष आप वरत नहीं रख पाते हैं तो आपको बहुती आसान से यह उपाय करना चीए यह उपाय इतने खास हैं कि आपके जीवन की समस्त भादाय समस्त कस्टों को दूर कर देंगे देखिए विशेशकर यह उपाय प्लुद्ध्यान से समझना और इस वीडियो को अंध़ तक देखना अगर आज के यह उपाय हैं इन में से कोई भी एक उपाय करते हैं तो निशित तोर पर आप रेण मुक्त हो जाएंगे करज जो है सर पर होना जिन्दगी को मुश्किल बना देता है कर्ज मुक्त जीवन बहुत ही खुशाल जीवन होता है कर्ज लेना जितना आसान होता है न तो कई बार चुकाना उतना मुश्किल हो जाता है कई बार कर्ज लेने के बाद लोटाना बहुत जादा भारी पड़ जाता है पूरी जिन्दगी कर्ज चुकाते चुकाते खत्म हो जाती है तो आज के इस कस्टम में आ जाता है कर्ज की वज़े से मान हानी होती है पेसो की तंगी होती है पारिवारी कलर जिलना पड़ता है कर्ज में डूबा व्यक्ति अपने और अपने परिवार को मुसीबत में डाल देता है तो कर्ज लेते हैं वक्त ही समस्या के बारे में वेसे तो सोचना चाहि लेकिन अगर आपने कर्ज ले रखा है तो अब उसे चुकाएं कैसे किस प्रकार से उपाय करके आपकी मुसीबतों को आप दूर कर सकते हैं हमेशा ध्यान रखें कभी भी मंगलवार या शनिवार के दिन आपको कर्ज नहीं लेना चाहिए अगर आपने इस दिन कर्ज लिया तो उतारने में काफी दिक्कत आती है और शनिवार को लिया हुआ कर्ज तो कभी भी समाप्त नहीं होता है तो शनिवार के दिन ना तो कर्ज लेना चाहिए और ना ही कर्ज का आविदन आपको देना चाहिए तो कोशिश करें कर्ज अगर लेना भी हो तो सोमवार भूदवार और ये जो शुकरवार है तीन वार के दिन आप कर्ज ले सकते हैं और कर्ज अगर आप लेते हैं तो अगर इन वारों पर आप कर्ज लेते हैं तो उतारना बहुत ही सरल हो जाता है और वो आराम से उतर जाता है कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं है लेकिन कठीन भी नहीं है कर्ज कितना भी बड़ा क्यों न हो उतर ही जाएगा आज के इस वीडियो में जो तीन महा उपाय बताएंगे वो पुझ जी गुरुदेव पंडित प्रदीब जी मिश्रा की ही कता सुन करके समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूँगा लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शीव के यदि आप सच्चे बखते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें अब देखें ये जो उपाय है आपको कप करना है आज के इस वीडियो में हम जो चार महा उपाय आपको बताएंगे ये चारो महा उपाय आपको मंगलवार के दिन करना है किसी भी मंगलवार के दिन से आप यह उपाई शुरू कर सकते हैं दीखें सबसे पहला उपाय लाल मसूर की डाल का उपाय है दीखें क्या करना है मंगलवार के दिन आपको एक ताम्बी के पात्री के अंदर जल बरना है उसके अंदर एक तुकड़ा गुर्ड कर डाल देना है और साथ में आपको लेना है साथ या तो ग्यारा लाल मसूर की डाल आपको लेना है ठीक है साथ लेने, सेवन लेने या तो ग्यारा लेने अब आपको भगवान शीव के मंदिर में जाना है और ये साथ लाल मसूर की डाल जो है वो रिंद मुक्तेश्य ओर महादेव का इसमरण करते हुए आपको मनही मन में प्रातना करनी है कि मेरा ये जो कर्ज है ये सब उतर जाए आपने जिससे भी कर्ज लिया है चाहे बैंक से लिया हो, चाहे किसी व्यक्ति से लिया हो चाहे किसी परिवार वाले व्यक्ति से लिया हो उसका इस्मरण करना और कितना देना है उसका इस्मरण करना कि इतना मुझे देना है आपकी क्रपा से ये सारा कर्ज उतर जाए ऐसी आपको मनोकामना करनी है और ये साथ लाल मसूर की डाल रिन मुक्तेश्वर महादेव का 108 बा नाम लेकर के ये साथ चनी की डाल या तो ग्यारा चनी की डाल जो है आपको महादेव के शीवलिंग पर आपको अर्पित कर दिनी है आगे आपको बासन में ध्यान रखना बहुत भाव से कि ये मेरा कर्ज आपको ही उतारना है मैं आपके पास आया हूँ और आपको मेरी साहित करनी है इस प्रकार से आपको कामना करते हुए ये अर्पित कर दिना है और अंत में एक लोटा जल जो गुड में श्रित जल है वो भगवान शेव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर दिना है ये जो उपाय है आपको मंगलवार के दिन करना है लगातार पांच मंगलवार आप ये उपाय करके देखिए निश्य थी आपका जो बोज है वो कम होना शुरू हो जाएगा देखिए अब दूसरा उपाय ये उपाय भी बहुत ही खास है आपको क्या करना है मात्र एक तुकड़ा गुड़का लेना है और तामबे के पात्र के अंदर जल लेना है ये गुड़का तुकड़ा तामबे के पात्र के अंदर आपको डालना है और उसके बाद आपको क्या कर और यह भूमिने के ऊपर लोन ले रखा है तो अगर आपको इंप लेकर घ्र रखा में गर्वंदित और पसका देंग ऑपाई लगातार पांच मंगलवार करना है नंग द्रसकर मैं गुंडीयम हमके हैर Banji डालेंगे तो आपका जो मुख होगा वो होना अच्छी दक्षिंड दिशा की तरफ के जल अरपित करते समय मंगल देव से प्रातना करें भूमी से जुड़े कोई भी समस्या हो वो सब दूर हो विवा सम्मेद कोई भी परिशानी हो वो दूर हो ऐसे आपको प्रातना करनी है और अंत में जो जल आप अरपित करेंगे तो मिट्टी जो है वो गिली हो जाएगी तो उस मिट्टी को आपको हाथ लगा करके अपने मस्तक पर लगाना है ताकि आपके जीवन का ये जो भार है ये उत्तर जाए तो इस प्रकार से ये उपाय कर सकते हैं अब देखें तीसरा आपको क्या करना है मात्र एक पान का पत्ता लेना है आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाना है देखिए पान को हिंदु धर्म में लगभग सभी कारियों में शुब माना जाता है कंद पुरान के अनुसार समुद्र मन्थन के समय पहली बार पान के पत्ते अगर आप कर्ज से बूरी तरह डूप चुके हैं यदि आप कर्ज में बूरी तरह डूप चुके हैं लगता है कि निकलने का कोई रास्ता नेजर नहीं आ रहा है हर कोशिश करने के बाद भी कर्ज उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है सफल नहीं हो पा रहे हैं तब आपको क्या करना है एक पान के पत्ते के उपर आपको शहद लगाना है जो कि आपके जीवन की मुश्किले को दूर करता है ठीकि उपाय करने से पहले आपको क्या करना है धियान रगना पान का पत्ता कhटा-fishटा नहीं होना चीए और ऐसा साफ सुत्रा पान का पत्ता लेना और पत्ते की जो नीचे की डंटल होती न उसको आपको निकाल देना है ठीक है हरे रंग का ताजा पत्ता आपको लेना है और साथ में इस पत्ते के उपर चिकनी वाली साइट के उपर ये उपाय आपको हनुमान जी के मंदिर में हनुमान जी के सामने करना है क्या करेंगे पत्ते के उपर शहाद लगाएंगे शहाद के उपर आपको दो लॉंग रखनी है और साथ में एक इलाइची रखनी है और इसको आपको मोड करके इसका बीड़ा बना देना है और इसे आपको शाम के समय मंगलवार के दिन शाम के समय बीड़ा बना लेना है और हनुमान जी के वहाँ पर आपको मंदिर में आपको अर्पित कर देना है इस उपाय को करने से आपके जीवन की जो भी बड़ी से बड़ी वीपदा है बड़ी से बड़ी समस्या है जो कई दिनों से दूर नहीं हो पा र सकते हैं इस उपाय को करने से आपका कर्ज निश्यत ही दूर होता है आपको पांच मंगलवार लगातार यह उपाय करना है मंगलवार के दिन आपको नौ तुलसी जी के पत्य आपको तोड़ लेना है और साथ में आपको लेना है 11 लोंग बहुत द्यांजर समझना यह उपाय आपको मंगलवार के दिन शाम के समय करना है और एक मोली का धागा लेना है अब आपको क्या करना है एक लॉंग लेना है उसे गठान बनना है फिर उसके आद एक तुलसी जी का पत्ता लेना है उसकी एक गठान बनना है इस प्रकार से आपको 9 पत्ते लगाना है और 11 लॉंग याने कि लॉंग फिर पत्ता तुल्शी जी का फिर उसके बाद लॉंग फिर पत्ता इस प्रकार से आपको ये माला तेयार कर लेनी है और उसके बाद हनुमान चालिसा का आपको पार्ट करना है और उसके बाद मंगलवार के दिन ऐसे हनुमान जी के मंदिर में जाना जहां पर कम भीड़ाती हो और वहाँ पर आपको यह हनुमान जी को माला के रूप में आपको अर्पित करवा देना है इस प्रकार से अर्पित करवाने से आपके जीवन में जो भी कर्ज है वो सब निश्यत ही दूर होता है ये सबसे ज़ादा प्रभावशाली उपाय है हनुमा ये सबसे कारगार उपाय है निशित तोर पर अगर कोई उपाय काम करे या न करे ये उपाय तो आपके जीवन के सारे संकट को हरने में सक्षम ही है ये उपाय लगातार साथ मंगलवार सेवन मंगलवार करना है अगर आप प्रकरशा उपाई कर चार महां बता आह alleen आपको शृष कोषें पूछाेन ना है उस्छी श्री शिवाय नमस्तु भ्याम हर्हर महादेव